ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तू एश्टो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं तुलाराशी वालू अब आप मजाक समझने की गलती बिलकुल भी मत करना क्योंकि अब आपको 27 मार्च से 10 अपरेल याने की इन 15 दिनों में बहुत बड़ी खुसकबरी मिलने वाली हैं यूँ कहें कि इन 15 दिनों में अब आपके पास गाड़ी भी होगी बंगला भी होगा और आपके सभी सपने प सिरवास से इन 15 दिनों का समय आपके लिए बहुती अच्छा समय रहने वाला है इन 15 दिनों में आपको अने को प्रकार के लाब धनलाब और बंडबली सफलताओं के प्राप्ति होने वाली हैं जिससे आपका जीवन बदल जाएगा या दोस्तों भी बड़ी खुसकबरियां है कौन-کईसी है इसलिए आप लोग हमारे साधे से वीडियो में अंततक अवस्ष में रहें और अंततक इसे वीडियो को आप पूरा देखें बिल्कुल भी इस वीडियो को आप मिस ना करें क्योंकि यह वीडियो आपके लिए बहुती महत पपोने रहने वाली है दोस्तों वीडियो को आगे शुरू करें सबसे पहले भगवान शुर्यदेव के सच्छभट इस वीडियो को एक लाइक अभी कर दें और कमेंट स्बोक्स में जै शुर्यदेव भी अवश्य लिख दें जिससे भगवान शुर्यदेव का शिरवाद आपको शीरे प्राप्त हो सके चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा आपके लिए भगवान शुर्यदेव के अशिरवाद से 27 मार्च से 10 अपरेल याने की इन 15 दिनों का यह महत्पपोन समय दोस्तों यह समय ग्रह गोचर पूर्ण रूप से आपके पक्ष में है आपकी आर्थिक इस्तिती मजबूत वे शशक्त बनेगी आलस छोड़कर पूरे मनो योग से अपने लक्षय को पूरा करने में आप शंगलन रहेंगे युवा वर्ग अपने केरियर के पृती पूर्ण एकागर चित रहेंगे और सफलता भी अवश्य ही प्राप्त करेंगे दोस्तों साथिसाथ आप लोग कैसी भी परिष्टिती में शामाने रहते हैं आप अपने कर्म वे पृशार्थ के माध्यम से अपनी उपलब्दियों को हासिल कर लेंगे शंतान के विद्या अध्यन से संबंदित कोई महत्पपूर कर रहें शंपन होगा दोस्तों साथिसाथ उधार दिया हुआ पैसा प्राप्त करने के लिए अब उचित अफशर हैं इसलिए आप प्रियासरत रहें बच्चों से संबंदित कोई समस्या हल होने से बहुत अधिक आपको रहत महसूस होगी किसी नज़िदीक रिष्टिदार से पुराने मतभेद दूर होकर संबंद पुने सोहार्द पूर्ण बनेंगे साथ साथ पिछले कुछ समय से चल रही स्वास्त संबंदित परिसानियों में ऐ प्रतियासित सुधार आने से स्वैम को आप उरजावान महसूस करेंगे और पूरे आत्म विश्वास वे पराक्रम से अपने कार्यों को पूरा करने में आप शक्षम रहेंगे घर में किसी धार्मिक आयोजन संबंदित योजना भी बनेगी दोस्तों साथ साथ अगर कोई भवन निर्मान संबंदि कार्यों रुका हुआ हैं तो अब इस समय उसका पूरा होने के योग बन रहे हैं साथ साथ किसी प्रोपर्टी को खरीदन संबंदी योजनाय भी बनेंगी आपका वैज्यानिक दरश्टी कोण तता उन्नत सोच आपके घर तता व्यवशाय दोनों में समांजस बना कर रखेगी दोस्तों साथ साथ यह समय प्रोफेशनल पढ़ाई में अध्यनरत विद्यार्तियों को उचित सफलता प्राप्त होगी आप अपने लक्षे के प्रती पूर्ण रूप से एकागरचित काम करने में सफल रहेंगे भूमी या वाहन के लिए रण लेने की भी योजनाई बनेंगी परन्तु जल्द ही आप उसे चुकता करने में भी शक्षम भी रहेंगे दोस्तों साथ साथ यह समय दूसरों के मामलों में हस्त छेप आप ना करें जिसकी वज़े से एक कारण ही लोग आपके खिलाफ हो जाएंगे बिना पड़े किसी भी कागज या फिर दस्तावेज पर आप हस्ताक्षर ना करें साथ ही क्रोध वे गुस्से पर अंकुस रखना आपके लिए अतियावशक है साथ साथ इस्तियों को मजबूत करने के लिए किसी अनुचित कारण का सहरा आप ना लें अन्य था कोई परिशानी उत्पन हो सकती है कोई व्यक्ति आप से चिकनी चुपड़ी बाते करके आपकी कोई गुप्त बात निकल वा सकता है इसलिए आप साथ इसाथ किसी के साथ भी बात चीत करते समय बहुत अधिक ध्यान रखें कि आपकी किसी नकारात्मक बात से संबंद बहुत अधिक खराब हो सकते हैं महिलाएं विपरेत लिंगी विक्तियों के साथ बात चीत के दोरान साफधानी बढ़ते किसी प्रकार की बदनामी भी हो सकती है दोस्तों साथ यह समय नकारात्मक प्रवर्ति के लोगों से आप दूरी बना कर रखें क्योंकि उनके द्वारा समाज में आपके खिलाफ कुछ गलत फैमिया उत्पन करने की योजनाएं बन सकती हैं कभी कभी गुस्से में आप आक्रमक रुख अपना लेते हैं जिससे आप अपने लिए ही परेशानिया खड़ी करते हैं अपने इस वेवार पर थोड़ा आप कंट्रोल करें दोस्तो साथ साथ यह समय कभी कभी किसी नकारत्मक परस्तितियों के उत्पन होने से विचलित और निरास भी आप हो सकते हैं फिजूल खर्ची पर भी नियंतन रखना आपके लिए अति आवशक है रूपे पैसे के लेन देन के मामलों में किसी पर भी भरोसा आप ना करें किसी रिष्टेदार से सम्बंदित एप्रिय समाचार प्राप्त होने से मन काफी उदास रहेगा दोस्तो साथ साथ यह समय किसी लापरवाई की वज़े से पैसा बरबाद हो सकता है इसलिए आप सावधान रहें बहतर होगा कि कोई भी निर्णे लेने से पहले अनुबवी व्यक्ति की सला आप आवस चलें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तो बात अगर आपकी लव लाइफ की करें तो यह समय पती पतनी के बीच चल रही गलत फैमिया दूर होंगी साथ ही किसी विपरीत लिंगी व्यक्ति से भी मुलाकात हो सकती है परिबारिक परिस्थितियां पूर्णतें पक्ष में रहेंगी घर के बड़े बुजुर्गों का अशिर्वाद वे सयोग घर के वातावरण को शुकद में बना कर रखेगा दोस्तो शाति साथ यह समय विपरीत परिस्थितियों में जीवन साती का पूर्ण सयोग आपको प्राप्थ होगा प्रेम संबंद भी मर्या दित रहेंगे दोस्तो शाति साथ यह समय परिवार में शुक्सांति का वातावरण बना रहेगा मित्रों के साथ परिवारिक गैट टूगेदर प्रसंदता वे नई उर्जा आपको प्राप्थ करेगी जिससे परिवार में खुस्नुमा वातावरण रहेगा और आपके प्रेम संबंद भी बहुत अधिक मजबूत होंगे दोस्तो बात अगर आपके करियर और वैवसाय की करें तो यह समय वैपार में कुछ परेशानिया महसूस होंगी नई तथा अजनभी लोगों पर आप विश्वास ना करें तथा अपने निर्णे को ही प्रात्मिक तादें कोई नजदी की यत्रा संपन भी हो सकती है जो आपके लिए बहुती लाबदाइक साबित होगी नोकरी पेशा व्यक्ति अपने ऑफिस में अपना उचित वैवार बना कर रखें दोस्तों साथि साथ वैपार को पुने उठाने के लिए आप भरसक प्रियास और परिश्रम करेंगे आंसिक रूप से आपको सफलता विप्राप्त होगी परन्तों कुछ विरोधा भासी प्रवर्ती के लोगों से दूरी बना कर रखें नौकरी में लक्षे को पूरा करने के लिए बौस वे अधिकारियों का दवाब बना रहेगा किसी प्रकार के तनाव वे टकराव होने की इस्तिती बन रही है परन्तों अगर आप धहरे और सैयम से काम लेंगे तो परिस्तितियां उन्हें सामान ने हो जाएंगी किसी अनुबवी वेक्तिक की सलाँ आपको मुश्किल परिस्तितियों से निकानने में आपकी मदद करेगी दोस्तों साथी साथ वेपार में भहुत अधिक आपको मेहनत और परिश्रम करने की आवश्रक्ता है यह समय आपको कुछ शकारात्मक प्रणाम भी प्राप्त होंगे तता विस्तार संबंदी कुछ नई योजनाई भी बनेंगी परंतु अपने काम के क्वालिटी पर और अधिक आपको ध्यन देने की आवश्चकता है जिस पर इस समय कुछ विचार विमस भी होने की संबावना ह परंतु पार्टनर तता करमचारी की हर गतिविदी तता क्रिया कलाप पर नजर रखना आपके लिए अतियावश्चक है आपकी वेपारी के सूचनाई भी लीक हो सकती है परंतु आपका पूर्ण रूप से समर्पित भाब, कारोबार और नोकरी में आपको कुछ अच्छे परिणाम हासिल करवाएगा, किसी को पैसा देने से पहले धनकी वापसी भी सुनिचित करना आपके लिए अतियावश्चक है, अन्य था आपका पैसा भी फस सकता है, सावधान रहें, दोस्तों बात अगर आपके स्वास्त की करें, तो यह समय वाहन बहुती आप सावधानी पूरवक चलाएं, किसी प्रकार की चोट या फिर दुरगटना के योग बन रहे हैं, हलकी फुलकी, मौसमी बीमारी जैसे खासी जुखाम आपको रह सकता है, इसमें किसी भी प्रकार की आप लापरभाई ना वरतें, तनाव, अवसाद, वे मौसमी बीमारियों से थोड़ा आप बच कर रहें, अपनी दिन्चरिया और खानपान को विवस्तित रखें, दोस्तों साथ साथ कुछ समय से चल रही, स्वास्थ संबंदित परिसानियों से यह समय आपको राहत मिलेगी, रोग निर्वत्ती के लिए प्रकर्तिक तरीकों को अधिक अपनाएं, इसके लिए आप कुछ समय मेडिटेशन में व्यतित करें, ऐसा करना आपके स्वास्थ के लिए बहुती अच्छा रहेगा